नमस्कार दोस्तों, यूएस लीगल में आपका स्वागत। और आज हम बात करेंगे Sushil kumar Raslar और कुश्ती खिलाड़ी, उनके ऊपर आरोप लगा है कि उनके द्वारा हत्या की गई और अपने पहलवान साथी जिसका नाम सागर है और उनकी हत्या 4 मई को कर दी गई और उनके ऊपर कुछ पहलवानों के द्वारा रॉड से, डंडों से उनके सिर के ऊपर चोटें लगाई गई और जिसकी वजह से उनकी हत्या कर दी गई। और पुलिस को जब पता लगा, पुलिस के द्वारा छत्रसाल साल स्टेडियम में पुलिस आई और पुलिस ने वहां पर तथ्यों को इकट्ठा किया और तथ्यों में पुलिस ने पाया वहां पर 4-5 गाड़ियां लगी हुई थी और उसके अलावा वहां बंदूकें, डंडे भी बरामद हुए और जिसकी वजह से सागर की हत्या कर दी गई। और पुलिस ने बताया कि उसके बाद वहां से सुशील, Sushil kumar और उसके कुछ आरोपी साथी भाग चुके हैं और उसके बाद पुलिस के द्वारा, दिल्ली पुलिस के द्वारा अपनी छोटी-छोटी कमेटियां गठित की गई पुलिस की और उनके द्वारा Sushil kumar को पकड़ने के लिए दबिश को चलाया गया और उनके द्वारा ये दिल्ली पुलिस ने उत्तराखंड, पंजाब और हरिया-, हरियाणा के और दिल्ली के हर जगह जा जाकर कोशिश की, की गई कि Sushil kumar को पकड़ा जाए, पर लेकिन उसे दिल्ली पुलिस के द्वारा पकड़ा गया। और Sushil kumar के द्वारा 17 मई को एक रोहिणी, दिल्ली के रोहिणी कोर्ट में अग्रिम जमानत के लिए एक याचिका लगाई गई और Sushil kumar के एडवोकेट ने बताया कि Sushil kumar दो बार पदक जीते हुए हैं और Sushil kumar का बहुत बड़ा नाम है और उनके ऊपर जो ये एफआईआर दर्ज की गई है ये एक षड्यंत्र है, ये याचिका में कहा Sushil kumar के एडवोकेट ने। और पर लेकिन लेकिन दूसरी तरफ से एडवोकेट ने जब अपनी सरकारी वकील ने जब अपनी दलील दी तो उन्होंने कहा कि हम इसमें कम से कम बारह दिनों की बारह दिनों का रिमांड, पुलिस ने कहा कि हम बारह दिनों का रिमांड चाहते हैं और अभी हम, हमने Sushil kumar से बहुत से तथ्य कलेक्ट करने हैं और दिल्ली पुलिस ने कहा कि अभी हमें इनका मोबाइल भी सर्च करना है और मोबाइल को भी ढूंढना है, क्योंकि मोबाइल के अंदर बहुत सारे तथ्य छिपे होंगे जो इस केस में हमें सहायता करेंगे और आगे आने वाले दिनों में इस केस के लिए एक नई नई सुरुचि तैयार करेगी। और उसके बाद आपको पता है कि हत्या के मामले में गैर जमानती वारंट ऑलरेडी Sushil kumar के खिलाफ कोर्ट के द्वारा पेश किया गया था और उसके बाद इस याचिका को कोर्ट में खारिज कर दिया गया और पुलिस ने जो रिमांड मांगा और Sushil kumar कुमार को रिमांड में भेज दिया गया। और उसके बाद ये सागर के माता-पिता ने कहा कि Sushil kumar के फ्लैट में सागर किराए पर रह रहा था और पिछले दो तीन महीने से किराया ना देने पर ये तथ्य सामने आए और पुलिस ने भी कोर्ट में ये तथ्य पेश किए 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 गए कि उनके द्वारा किराया ना देने पर ये बात आगे बढ़ गई और जिसमें सागर की हत्या कर दी गई। और आपको मैं बता दूं कि इसमें आईपीसी की धारा कौन सी।